कोरोना से भयानक महामारी अब ऐसी जगह से आएगी, जिसकी कल्पना भी नहीं की जा सकती। कोरोना के सारे वेरिएंट्स से खतरनाक वायरस और बैक्टीरिया ग्लेशियरों में छिपे हैं। इनका सबसे बड़ा भंडार उत्तरी ध्रुव के अंटार्कटिक झीलों में है। जलवायु परिवर्तन की वजह से पिघलते ग्लेशियरों से न जाने कैसी कैसी महामारियाँ फैलेंगी। नई स्टडी में ये खुलासा हुआ है। कोरोना वायरस के कई वेरिएंट्स आए। दुनिया भर में कोविड 19 महामारी फैली। लाखों लोग मारे गए, करोड़ों बीमार हुए। अब भी नए वेरिएंट्स आ रहे हैं। किसी ने कहा कि ये वेरिएंट चमगादड़ से आए, किसी ने कहा पक्षियों से, लेकिन दुनिया में अगली महामारी इनमें से किसी जीव से नहीं आएगी। ये आएगी पिघलते हुए ग्लेशियरों के नीचे से। ग्लेशियरों के नीचे कई प्राचीन बैक्टीरिया और वायरस दबे हैं, जो बाहर आए तो धरती पर तबाही मचनी तय है। इनसे समुद्री जीव संक्रमित होंगे, उनसे पक्षी और फिर अन्य जीव। बाद में इंसानों के संक्रमित होने की भी आशंका है। बढ़ते वैश्विक तापमान, ग्लोबल वार्मिंग और जलवायु परिवर्तन की वजह से ग्लेशियर पिघलते जा रहे हैं। इन ग्लेशियरों के नीचे करोड़ों सालों से बैक्टीरिया और वायरस दफन हैं। ये वहीं पर प्रजनन करके अपनी पीढ़ियों को बढ़ा रहे हैं। एक नई स्टडी में इस बात का खुलासा हुआ है कि अंटार्कटिक की ग्लेशियर झीलें, ग्लेशियल लेक्स खतरनाक महामारी फैलाने लायक बैक्टीरिया और वायरस का प्रजनन केंद्र है। यहाँ से जो वायरस निकलेंगे उनसे इबोला, इन्फ्लुएंजा से भी भयानक महामारियाँ फैलेंगी। अंटार्कटिक सर्किल के उत्तर में लेक हेजेन में वैज्ञानिकों ने खोजे बैक्टीरिया और वायरस। हाल ही में वैज्ञानिकों ने अंटार्कटिक सर्किल के उत्तर में मौजूद लेक हेजेन की स्टडी की। उन्होंने वहां की मिट्टी और सेडिमेंट्स की जांच की। वहां से डीएनए और आरएनए हासिल कर उनकी सीक्वेंसिंग की ताकि वायरस, बैक्टीरिया का पता चल सके। एक कंप्यूटर एल्गोरिदम के जरिए ये पता लगाने की कोशिश की कि कौन से वायरस जानवरों के हैं, कौन से पेड़ पौधों के हैं और कौन से उस इलाके में मौजूद फंगस में हैं। तब जाकर पता चला कि यहाँ से वायरस लीक का खतरा बहुत ज़्यादा है। ये समुद्री जीवों से जमीनी जीव और उसके बाद इंसानों तक पहुँच सकते हैं। अंटार्कटिक सर्किल के उत्तर में लेक हेजेन में वैज्ञानिकों ने खोजे बैक्टीरिया और वायरस। हाल ही में वैज्ञानिकों ने आर्कटिक सर्किल के उत्तर में मौजूद लेक हेजेन की स्टडी की। उन्होंने वहां की मिट्टी और सेडिमेंट्स की जांच की। वहां से डीएनए और आरएनए हासिल कर उनकी सीक्वेंसिंग की ताकि वायरस, बैक्टीरिया का पता चल सके। एक कंप्यूटर एल्गोरिदम के जरिए ये पता लगाने की कोशिश की कि कौन से वायरस जानवरों के हैं, कौन से पेड़ पौधों के हैं और कौन से उस इलाके में मौजूद फंगस में हैं। तब जाकर पता चला कि यहाँ से वायरस लीक का खतरा बहुत ज़्यादा है। ये समुद्री जीवों से जमीनी जीव और उसके बाद इंसानों तक पहुँच सकते हैं।
Proceedings of the Royal Society B में छपी रिपोर्ट के मुताबिक ग्लेशियर के पिघलते ही इन वायरसों के फैलने का खतरा बढ़ जाएगा। इन सब की वजह क्लाइमेट चेंज है। जलवायु परिवर्तन की वजह से विभिन्न प्रजातियों के जीव जंतुओं में वायरल वेक्टर बदल रहे हैं। ऊंचाई वाले आर्कटिक इलाके नई महामारियों का गढ़ बन सकते हैं। वैज्ञानिकों ने वायरस और उसके होस्ट के पैदा होने और विकास की स्टडी की। पता चला कि वायरसों से महामारी फैलने का खतरा है। अगर जलवायु परिवर्तन की वजह से लगातार ग्लेशियर पिघलते रहे तो भयानक महामारी फैलेगी। क्योंकि अगर वायरसों के इतिहास को देखेंगे तो पता चलेगा कि ये किसी भी तरह के होस्ट में विकसित होने की क्षमता रखते हैं, यानी जानवरों में, इंसानों में या फिर पेड़ पौधों में, या फिर एक दूसरे में ट्रांसफ़र भी हो सकते हैं। वैज्ञानिकों को सबसे बड़ा डर ये है कि जिस तरह से दुनिया भर का तापमान बढ़ रहा है, जितनी तेजी से ग्लेशियर पिघल रहे हैं, उससे ऐसे प्राचीन वायरसों और बैक्टीरियाओं से फैलने वाली महामारी का खतरा बढ़ गया है।